जब रतन टाटा जी ने ये एनाउंस किया था कि टाटा ग्रूप एर इंडिया को एक्कोयर कर रहा है तो सब ने सोचा था कि अब एर इंडिया की फैसिलिटीज टॉप एर लाइन्स जैसे एमिरेट जैसी हो जाएंगी पर अफसोस की बात है ऐसा होता हुआ नजण नहीं आ र के के साथ मेरा एक्सपिरियंस वर्स रहा है यहां सीट टूटी होई है मनोरंजन के लिए कुछ नहीं है रीडिंग लाइट्स नहीं है पर कोक्रोज है दोस्तों आपका एर इंडिया के साथ कैसे एक्सपिरियंस रहा कमेंट सेक्शन में जुरू बताएं